Hello guys, welcome to my channel and psychology, uh, Shardul Psychology and Spirituality. Sorry because it was my previous uh, um, channel title, so that's why ऐसे हैबिट हो गई है। तो आज हम बात करेंगे थिंकिंग के बारे में। थिंकिंग यानी कि सेल्फ टॉक, हम जो खुद से बात करते हैं वही चीज़ थिंकिंग होती है, यही थिंकिंग की डेफिनेशन है। तो थिंकिंग जो रहती है हम बोलते हैं पॉजिटिव है, नेगेटिव है, तो ऐसे ही हम उसको इस टर्म्स में बोल सकते हैं कि हम जो खुद से बात कर रहे हैं, जो हम सोच रहे हैं, वो पॉजिटिव है या कि नेगेटिव है। तो एक रहती है नेगेटिव सेल्फ टॉक और एक रहती है positive self talk. अब देखो ये आपके सामने स्क्रीन पे लिखा है, बहुत ज़्यादा आपको सर्च करने की ज़रूरत नहीं है, या फिर ये चीज़ मैं नहीं बोलूँगी कि नहीं बिल्कुल आप वीडियो को एंड तक देखो तब आपको कोई सरप्राइज़ मिलेगा। मेरा ऐसा कोई लॉजिक नहीं है कि आपको मैं रिटेन, आपको मैं बिल्कुल खींच कर अपने वीडियो में रखूँ। बट हाँ, मैं जो एक्सप्लेन करने वाली हूँ इस वर्ड्स से बढ़कर है, इसलिए मैंने इतने कॉन्फिडेंशियली मैंने आपके सामने ये इमेज रख रखी है कि नेगेटिव सेल्फ टॉक और positive self talk में आखिर अंतर क्या होता है और क्यों ये इतना इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, तो जब भी हम खुद के बारे में सोच रहे होते हैं, ठीक है, तो हम वन बाय वन जाते हैं। कभी भी हमारे सामने जब भी कोई काम आता है, एक न्यू काम आता है या पुराना काम आता है या होमवर्क आता है या हम कहीं काम कर रहे हैं ऑफिस में तो आता है, तो हम सबसे पहले क्या सोचते हैं, हमारे दिमाग में सबसे पहले क्या आता है? क्या हमारे दिमाग में ये आता है कि okay I can do that, at least I can try, या फिर हमारे दिमाग में आता है ओ शिट ये काम कहाँ से आ गया, मुझे एक और काम मिल गया, अब तो मेरा हेडेक ही होने लगा, अब मुझे सर ही दुखने लगेगा। तो इस तरीके के जो दो अलग अलग बातें हैं वही जो है पॉजिटिव और नेगेटिव सेल्फ टॉक में ही आती हैं। जैसे कि आपको कभी भी कोई काम मिला, ठीक है, और अगर आप सोच रहे हो कि अरे यार ये काम तो मैंने कभी भी पहले नहीं किया है, आपको काम देखते साथ ही सबसे पहले टेंशन हो रही है, आपको लग रहा है ये काम तो मैंने कभी किया ही नहीं है, मुझे तो इसकी ए बी सी डी भी नहीं आती, पता नहीं मैं इस काम को कैसे ही कर पाऊँगा या कर पाऊँगी, या मैं फेल हो गया इस काम को करने में, मेरी कितनी इंसल्ट हो जाएगी, बाकी लोगों को क्या लगेगा कि मैंने ये काम कभी नहीं किया। तो रुको, सबसे पहली बात, हर इंसान कोई ना कोई काम पहली बार करता है। आपने पहली बार पढ़ना सीखा, चलना सीखा, आपने जब जॉब की तो आपको ट्रेनिंग मिली होगी, आपने कहीं से कोर्स किया होगा, आपने अगर इंजीनियरिंग की है तो वो पहली बार की होगी। हर काम, बहुत सारी इवन बहुत एक्सपर्ट्स लोग भी जो होते हैं किसी पर्टिकुलर फील्ड में, उनको भी ऐसे बहुत सारे काम हैं जो उन्होंने कभी भी पहले नहीं किए होते हैं, बट वो इंटरेस्ट के चलते उस काम को सीखते हैं। आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट्स हम टीवी में देखते हैं कि उन्होंने कोई साइंटिस्ट है, अब उन्होंने साइंटिस्ट है तो ज़रूरी तो नहीं है उनको बाकी काम आते होंगे, वो अपनी फील्ड में एक्सपर्ट हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो हर फील्ड में एक्सपर्ट हैं।
लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि वो बाकी चीज़ें छोड़ दें, सीखना ही छोड़ दें, नो, राइट। तो इस डर को सबसे पहले हमको निकालना चाहिए। इस हमें सबसे पहले ये सोचना छोड़ देना चाहिए कि ये जो है हमारे लोग आसपास के वो हमारे बारे में क्या सोचेंगे। ये सबसे बड़ा नेगेटिव सेल्फ टॉक का कारण है। जो भी पॉजिटिव लोग होते हैं या जो खुद से पॉजिटिव बातें करते हैं, जिनकी थिंकिंग पॉजिटिव होती है, वो हमेशा इस चीज़ पे फोकस करते हैं कि ओके, मुझे ये नया काम मिला है जो कि मैंने पहले कभी नहीं किया, तो it's very new for me, इससे मुझे डेफिनेटली कुछ नया सीखने के लिए मिलेगा और अगर मैं ये सीख गया तो ये मेरे आगे काम आएगा। और अगर ये डिफ़िकल्ट भी है जो कि मैंने पहले कभी नहीं किया तो मैं लोगों की मदद ले सकता हूँ। और अभी तो गूगल है, यूट्यूब है, बहुत सारे ऐसे सोर्सेज अवेलेबल हैं कि अगर आपको किसी चीज़ की ए बी सी डी भी नहीं आती, अगर आपको कुकिंग की ए बी सी डी भी नहीं आती, तो आपको ए बी सी डी से भी ज़्यादा पहले से पढ़ाया जाएगा, मतलब ज़ीरो से। आपके पास में सब कुछ मटेरियल अवेलेबल है, आपको केवल रिसोर्सेज का यूज़ करना है। तो इसलिए सबसे पहले ये सोचना छोड़ दो कि लोग क्या बोलेंगे, लोग क्या सोचेंगे, कहीं काम बिगड़ गया तो क्या बिगड़ गया तो बिगड़ गया, हाँ नहीं आता है। देखो, बी ढीठ बी बेशरम, आपको नेगेटिव सेल्फ टॉक से डील करने का सबसे बेस्ट तरीका, मैं ये नहीं बोल रही कि आप बड़ों को ऐसे इंसल्ट करो या उनको बेइज्जती करो, बी ढीठ बी बेशरम का मतलब ये नहीं होता। इसका मतलब है कि आप लोगों से अफेक्ट होना छोड़ दो, अपने बारे में सोचो, तब स्पेशली जब आपकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की बात हो, जब आपके खुद के मेंटल हेल्थ की बात हो। कोई काम अगर बहुत ज़्यादा आपको लग रहा है कि टफ है, तो आप केवल इस चीज़ से अगर डर रहे हो कि अरे यार ये काम तो बहुत ज़्यादा हार्ड है, मैं तो इस काम को पक्का ही बिगाड़ दूंगा, ये तो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, तो ऐसा सोचना बंद करो। ये एक नेगेटिव सेल्फ टॉक में आता है। अगर कोई भी चीज़ आपको लग रहा है कि ये काम हार्ड है, ये ईजी नहीं है, देखो कई बार क्या होता है, हार्ड या ईजी कुछ नहीं होता। वो काम अगर आपने कर दिया, अगर मान लो आप एक आलसी इंसान हो, ठीक है, आपको गेमिंग बहुत पसंद है और कोई एक सेकंड पर्सन है, आपका फ्रेंड है, वो पढ़ाकू है, ठीक है, अब आपको मैथ्स या स्टडी करने में बहुत मुश्किल आती है, मतलब आप फोकस नहीं कर पाते हो, आपको इंटरेस्ट नहीं आता है। बहुत बड़ा फैक्टर है इंटरेस्ट। आपका किसी चीज़ में इंटरेस्ट है ना, आप मून पे भी लैंडिंग कर लोगे, इतना आपको थोड़ा मतलब इजी लगेगी चीज़ें, इजी नहीं भी है तो इंटरेस्ट की वजह से वो चीज़ ईजी बन जाएगी। और आपका इंटरेस्ट नहीं है ना तो आपको दो पेज का कोई डिक्टेशन भी बोलेगा ना तो आपका हो गया इट्स वेरी हार्ड, जबकि ओनली आपको लिखना है तो भी अगर आपको कॉपी भी करना है ना असाइनमेंट, वो भी आपको हार्ड लगेगा। क्यों? क्योंकि उस चीज़ में आपका इंटरेस्ट नहीं है, वो चीज़ आपको बोरिंग लग रही है। इसलिए अगर आपको कोई काम नहीं भी समझ में आ रहा है तो सबसे पहले तो आप उसमें अपना इंटरेस्ट डेवलप करो, तो ऑटोमेटिकली वो काम थोड़ा सा ईजी। और इंटरेस्ट डेवलप करने का क्या तरीका है, इंटरेस्ट डेवलप करने का ये तरीका है कि आप उस काम को अपने किसी इंटरेस्ट के साथ जोड़ के देखो। नहीं है, सबसे बड़ा एक मोटिवेशन होता है इंटरेस्ट लेने का पैसा, ठीक है। मैं मतलब ऐसे फ्रेंकली स्पीकिंग, अगर कोई भी चीज़ आपके सामने आती है तो आप ये सोचो, इस काम को अगर मैंने सीख लिया, इससे मैं पैसे कैसे कमा सकता हूँ या पैसे कैसे कमा सकती हूँ। हो सकता कोई स्किल हो आपको आ जाए, आप बढ़िया अपना फ्रीलांसिंग चालू कर सकते हो। तो इस वे से जब आप इस मेंटालिटी से जाओगे ना, तो उस नेगेटिव सेल्फ टॉक जो है वो positive self talk में बदल जाएगी। Positive self talk क्या होती है कि ये अगर कुछ टफ भी है कोई काम, ठीक है, मैं इसको ढूंढ देखता हूँ कैसे हो सकता है, या मैं इसको देखती हूँ कि ये फिगर आउट करती हूँ कि कैसे पॉसिबल है इस चीज़ को करना। उसके बारे में पढ़ो, गूगल करो और क्या क्या पॉसिबल, उसके उससे रिलेटेड कोर्सेज देख लो, videos देख लो, और अपने आप को ये बोलो कि अगर ये चैलेंज थोड़ा सा हार्ड है तो बेटर है ना मेरे लिए, मेरी पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए, मैं इसको थोड़ा सा टफर जो चैलेंज है उससे ओवरकम करूँगी या ओवरकम करूँगा और अपनी पर्सनैलिटी को बेहतर बनाऊँगा और ज़्यादा पैसे कमाऊँगा या लोगों को इम्प्रेस करूँगा। खैर ये तो थोड़ा फन की बात थी, बट लिटरली it works, ठीक है, जब आप इंटरेस्ट लेते हो किसी भी चीज़ से कनेक्ट करके तो। प्लस हमेशा अपने आप को किसी अगर आप कंपेयर कर रहे हो, ठीक है, कि कोई दूसरे इंसान में से बेहतर कर सकता है कि अरे यार फलाना इंसान होता, ढिकाना इंसान होता तो अभी वो ये चीज़ बेहतर कर लेता, वो उस चीज़ में अच्छा है। लोगों का एक सिंपल सेंटेंस होता है, he is better in this field, I am out of the box, I am I am not into it, ठीक है, मैं इस काम को मैंने कभी पहले किया नहीं है, ऐसा कह के वो अपने आप को पीछे खींच लेते हैं। तो ये आप लोगों को बता रहे हो, लेकिन ये खुद को आप एक नेगेटिव सेल्फ टॉक के रूप में ही बता रहे हो। लोग आपको बोलेंगे ठीक है नहीं किया, ठीक है बाय, किसी और को मौका मिल जाएगा। मतलब हमेशा ये समझो कि मौके लेने सीखो। लोग आपके सामने अगर आपके एक बार दरवाज़ा खटखटा रहे हैं, they will knock you once, आप नहीं डोर ओपन करते, उनके पास हज़ारों डोर्स हैं, यहाँ लाखों करोड़ों लोग हैं जो आपके अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने के लिए बैठे हैं। अगर आप एक बार भी अपने आप से नेगेटिव सेल्फ टॉक करके छोड़ देते हो उस काम को, तो वहाँ आपकी प्लेस लेने के लिए बहुत लोग हैं और उसका फ़ायदा लोगों को बाद में मिलता है। जो positive self talk के self talk करते हैं खुद से, वो हमेशा चीज़ों का जो एक अच्छा अच्छे नज़रिए से देखते हैं, उसका ब्राइटर साइड देखते हैं। उनको ये लगता है कि मैं इस चीज़ को कर सकता हूँ, नहीं भी कर सकता हूँ तो एटलीस्ट मैं सीख सकता हूँ, मैं हंड्रेड परसेंट नहीं तो मैं ट्वेंटी थर्टी परसेंट तो सीखूंगा ही, और मैं उसको फिर इस्तेमाल कर सकता हूँ अपने बेटरमेंट के लिए, अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए, ठीक है। मैं ये नहीं कह रही कि ओवर कॉन्फिडेंट रहो, बट कॉन्फिडेंट रहो, लोगों से इफेक्ट होना बंद करो और नेगेटिव सेल्फ टॉक को हमेशा positive self talk में बदलो। किसी से कंपेयर करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है।
प्लस हमेशा कुछ लोग होते हैं वो हमेशा एक्सक्यूजेस देते रहते हैं। लाइक like, अब किसी ने अगर अच्छा किसी में स्किल है, अगर कोई उनको सजेस्ट कर रहा है यार तुम यूट्यूब चैनल क्यों नहीं बनाते, तुम्हारे पास इतनी अच्छी स्किल है, आज देखो कितने लोग यूट्यूब से कितना कमा रहे हैं। दे विल बी लाइक अरे मेरे पास तो रिसोर्सेज ही नहीं है, अरे मुझे तो टाइम ही नहीं है, मुझे तो यूट्यूब पर कोई एक्सपीरियंस ही नहीं है, मुझे पता ही नहीं है कि कैसे करना है। There are lot of channel available on the YouTube itself. YouTube में ही बहुत सारे चैनल है जो आपको यूट्यूब पे वीडियो बनाना सिखाते हैं। बट लोगों को क्या है, बहाने पहले बनाना है, वीडियोस बाद में बनाना है। ये सिर्फ यूट्यूब का नहीं है, अदर भी कोई स्किल है, अदर भी कोई काम है, तो वो सबसे पहले एक्सक्यूज़ देते हैं कि उनके पास रिसोर्सेज नहीं है। कई लोग अरे मैं मतलब फाइनेंशियली स्ट्रांग नहीं हूँ इसलिए ऐसा नहीं किया, मेरे पास इस चीज़ का कोई एक्सपीरियंस नहीं है इसलिए ऐसा नहीं किया। बिल्कुल खाली बैठे रहेंगे पूरे दिन, मोबाइल चलाते रहेंगे, इंस्टा चलाते रहेंगे, कोई भी काम की चीज़ करने बोलो तो दे विल बी लाइक मेरे पास तो टाइम ही नहीं है, मैं इंस्टा पे रील ही बना, अरे मेरे पास तो टाइम ही नहीं है, सब फालतू लोगों का काम है। और वो लोग क्या करते फिर बाद में हमेशा पीछे ही रह जाते, बस लोगों को यही बोलते बोलते कि अरे वो तो फालतू ही काम करते हैं, रील्स बनाते हैं फालतू। अरे they are earning so much, वो उसी फालतू काम से बहुत पैसा और बहुत यश कमा रहे हैं। व्हाट यू आर डूइंग, आप उन्हीं लोगों को देख रहे हो बट उन्हीं लोगों को बुरा भला बोल रहे हो, उनके काम को बुरा भला बोल रहे हो। तो ये आप उनको बुरा भला नहीं बोल रहे हो, ये आप खुद से सेल्फ self talk कर रहे हो इन अ नेगेटिव वे। आप खुद से एक नकारात्मक बात कर रहे हो। अगर आप पॉजिटिव होते तो पॉजिटिव वे में आप बोलते कि अरे वाह ये तो बहुत ही आसान है, मतलब इसको मैं ज़रूर ट्राई करूँगा, भले ये हो ना हो इसको मैं ज़रूर ट्राई करूँगा। चलो मैं इतना एक घंटे का समय निकाल लेता हूँ, अगर मेरे पास में समय नहीं है एक घंटे का समय निकाल लेती हूँ, ठीक है। अगर किसी ने मुझे सजेस्ट किया है कि मुझे ये करना चाहिए तो मैं देखता हूँ क्या पॉसिबिलिटीज़ है, मैं किसी से पूछ के देखता हूँ कि ये कैसे पॉसिबल है, at least they can try. मैं आपको खुद का अपना सेल्फ का एग्जांपल बताती हूँ। मेरा ये जो आप चैनल देख रहे हो जिसमें अभी टेन के अराउंड है सब्सक्राइब, मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि मेरा ये चैनल मोनेटाइज भी होगा। प्लस मैंने जब फर्स्ट वीडियोस बनाना स्टार्ट किया था, मेरे पास बहुत ही ऐसे एक दो तीन हज़ार का ही फ़ोन होगा जिसमें मैं फ्रंट कैमरे से वीडियो बनाती थी। पीछे मेरे वॉल मतलब बेड पे बैठ के उसके ऊपर एक टेबल थी, छोटी वाली जो कंप्यूटर टेबल रहती है, लैपटॉप टेबल, उस पर रख के उस पर मैं बॉटल या किसी चीज़ से मोबाइल टिका के वीडियो शूट करती थी। जो ही हैंड फ्री रहता माँ वायर्ड वाला, कभी कभी मैं उससे ही साउंड रिकॉर्ड करती थी और जब वो भी ख़राब हो जाता था तो मैं ज़ोर से बोलती थी ताकि साउंड रिकॉर्ड हो जाए। और मुझे कोई एक्सपीरियंस नहीं था, ना कि मैंने कभी किसी को वीडियो बनाते हुए देखा था।
मेरा चैनल था नॉर्मल, जो मेरा चैनल भी नहीं था, जो मेरा यूट्यूब अकाउंट रहता, मैंने उसमें ही एक दो वीडियो डाले, मैंने फिर एक दो सर्च किए कि इसको मतलब कैसे होता है, इसका क्या प्रोसेस है। तो उसमें मोबाइल से, इवन मेरे पास लैपटॉप ही नहीं था, मैंने सब कुछ हर चीज़ मोबाइल से किया। इवन मैं अभी भी मोबाइल से ही शूट करती हूँ, मोबाइल से ही रिकॉर्ड करती हूँ, एडिटिंग वगैरह सारी चीज़ें मैंने मोबाइल से सीखी। टूल मैंने खुद से सर्च करके देखे कि अच्छा कौन से एडिटिंग टूल्स रहते हैं। मैंने एक दो टूल डाउनलोड किए, मुझे शुरुआत में नहीं आता था, लेकिन मैंने फिर धीरे धीरे उसको एक्सप्लोर किया। अभी मैं बहुत ज़्यादा ऐसे मास्टर एडिटिंग नहीं करती, मुझसे नहीं आता, मुझसे जितना आता, बस मुझे इतना पता था कि यार मैंने psychology पढ़ी है। उस समय कंटेंट बहुत कम अवेलेबल था 2019 में भी, मतलब इंग्लिश में कंटेंट था और हिंदी में उतना अच्छा नहीं था, मतलब ईजी लैंग्वेज में अवेलेबल नहीं था। तो मुझे लगा कि शायद लोगों को हेल्प होगी इससे, तो मैंने सिर्फ इस थॉट के साथ में अपना चैनल स्टार्ट किया था। ना मेरे पास रिसोर्सेज थे, मैं स्टडी करती थी तो मेरे पास उतना टाइम भी नहीं रहता था, मुझे जितना टाइम मिलता था मैं कभी एक वीडियो कभी दो वीडियो ऐसे डाल देती थी, कभी एक साथ बना लिया मैंने तो डाल दी। ना मेरे पास में इतना एक्सपीरियंस तो छोड़ ही दो, एक्सपीरियंस तो ज़ीरो था। और वो देखते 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 अपने आप ही मतलब कभी दस व्यू आ रहे हैं, कभी बीस व्यू आ रहे हैं, तो मुझे लगता था मोनेटाइज तो होगा नहीं, लेकिन दस लोग भी देख रहे हैं, उनको भी मदद हो रही है, तो दैट्स फाइन फॉर मी। और कब वो चैनल चार घंटे, मतलब उस समय दस हज़ार व्यू होने पर ही मोनेटाइज हो जाता था, लेकिन जब मैंने चैनल बनाया उसके कुछ ही मंथ्स बाद ये रूल आ गया कि चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम चाहिए और एक हज़ार सब्सक्राइबर चाहिए वन ईयर के अंदर, जो कि मुझे लगा कभी नहीं हो सकता। लाइक चार हज़ार घंटे बहुत होते हैं, और उस टाइम पे तो आज जितना डेटा मतलब ऐसे कम प्राइस में भी नहीं था, लेकिन वो मोनेटाइज हुआ, फिर मेरी फर्स्ट पेमेंट आई, फिर सेकेंड आई, तो मुझे बहुत खुशी हुई। मतलब मुझे लगा कि यार अच्छा हुआ मैंने गिव अप नहीं किया, और अच्छा हुआ मैंने कोई एक्सक्यूजेज नहीं किए। मेरी positive self talk ये थी कि यार एटलीस्ट मैं लोगों की हेल्प कर सकती हूँ। दस लोग भी देख रहे हैं ना मेरी वीडियो, ठीक है, उनमें दस लोगों में अगर मैंने दस पाँच मिनट की वीडियो डाली, दो तीन मिनट की भी उनके लिए हेल्पफुल रही, तो मेरा वीडियो बनाना सफल रहा। ये मेरी positive self talk थी, जिसका रिजल्ट मुझे शायद अभी मिल रहा है। नेगेटिव सेल्फ टॉक होता बहुत सारी चीज़ें, अरे मुझसे तो नहीं होगा। इवन अभी मेरे एक और चैनल है shardulvlogs करके, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, so you can connect on me. मैं वहाँ पे बहुत सारी आर्ट वगैरह की चीज़ें, खुद की चीज़ें, व्लॉगिंग, हर चीज़ करती रहती हूँ। मुझे लाइफ में बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें करना पसंद है, तो मैं उसमें डालती रहती हूँ। उसमें तो मैं कुछ कुछ भी नहीं, सब्सक्राइबर हैं टू हंड्रेड ही हैं, अगर आप लोग हेल्प करोगे तो वो शायद वन थाउजेंड प्लस हो जाएंगे। लेकिन उसमें भी मैं गिव अप नहीं करती, मतलब मैं ऐसे करती रहती हूँ, कुछ भी तो डालती रहती हूँ। लोगों को देखना है देखें, नहीं देखना है तो ठीक है, कोई फोर्स तो नहीं है, बहुत सारा डेटा अवेलेबल है। तो इट्स अबाउट मी, ऐसे इट्स अबाउट यू. इससे कोई मतलब नहीं है कि आपके पास में कितना एक्सपीरियंस है, कितना आपके पास में रिसोर्सेज है, कितना टाइम है। आप जो करोगे आप अपने लिए करोगे, प्लस आप फ्यूचर के लिए भी इन्वेस्ट करोगे, क्योंकि टाइम का किसी को नहीं पता।
आप अगर जॉब भी कर रहे हो, आप लर्निंग में भी इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि आज लर्निंग बहुत तेज़ी से हो रही है। मतलब छोटे छोटे बच्चों को कोडिंग से लेके भाई लोग गेम्स डेवलप कर रहे हैं छोटे छोटे बच्चे। तो इंटेलिजेंस लेवल लोगों का बहुत बढ़ गया है। तो अपना इन्वेस्टमेंट चाहे वो पैसों का है, चाहे वो टाइम का है लर्निंग का है, अपने लिए करो। आप देखो कि आप किस फ़ील्ड में इन्वेस्ट कर सकते हो, आपका इंटरेस्ट किस फ़ील्ड में है, आप नॉर्मल भी कुकिंग करते हो, आप बहुत सारे रिसोर्सेज आजकल अवेलेबल हैं, लोग तो इन्फ्लुएंसर बन रहे हैं, लोग इंस्टाग्राम से भी अर्न कर रहे हैं, लोग यूट्यूब से भी कर रहे हैं मतलब आपका इन्वेस्टमेंट ज़ीरो है और आपकी जो पाने का ये है वो बहुत ज़्यादा है रेशियो तो अपने आप से नेगेटिव सेल्फ टॉक बिल्कुल बंद करो कि मेरे पास में ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि मेरे पास टाइम रिसोर्स और एक्सपीरियंस नहीं है। हमेशा भी पॉजिटिव कि ठीक है, मैं ये कर रहा हूँ, अपने इंटरेस्ट के लिए कर रहा हूँ, एक घंटे निकाल रहा हूँ, आधे घंटे निकाल रहा हूँ दैट्स इनफ अगर आप वीक में भी दो तीन घंटे निकाल रहे हो किसी चीज़ के लिए दैट्स इनफ ठीक है? या आपको लगता है, अरे मैंने ऐसा किया और ये काम ही नहीं करेगा, ये भी एक प्रकार का सेल्फ टॉक है लेट इट बी नहीं करेगा तो नहीं करेगा। कर गया तो आप एक परसेंट भी मान के चल लो, कर गया तो नहीं करेगा नाइन्टी नाइन परसेंट नहीं करेगा। एक परसेंट कर गया तो जस्ट ट्राई ना, अगर आपके पास पंद्रह बीस मिनट भी आप दे लेते हो तो वो एक परसेंट के लिए दे दो। या फिर कभी ऐसा बोलना कि मुझे, मैंने तो ये काम कभी पहले नहीं किया है, मुझे नहीं लगता ये सक्सेसफुल होगा। ये पॉइंट ऑफ़ व्यू रखना एक अलग चीज़ है कि आप किसी चीज़ को प्रैक्टिकली देख रहे हो कि आप कोई बड़े बिज़नेस में इन्वेस्ट करने वाले हो, लाखों रुपए, हज़ारों रुपए, और आपको लग रहा है it won't work due to this and that reason in in reasons की वजह से नहीं करेगा, वो बिल्कुल एक अलग चीज़ है। लेकिन आप किसी काम को देखते ही साथ केवल एक नेगेटिविटी के कारण बोल दें, मुझे नहीं लगता हो पाएगा तो दिस स्टॉप एटलीस्ट आप सीखो, आप उस चीज़ में अंदर जाओ, अगर नहीं होता है आप उस चीज़ को एडेप्ट करो न्यू एनवायरनमेंट को न्यू लर्निंग्स को, आप आप ग्रो होगे, आपकी पर्सनैलिटी ग्रो होगी। और कभी भी इस तरह के सेंटेंस नहीं I am not good enough ठीक है? या मुझे नहीं लगता कि मैं मैं काफ़ी अच्छा हूँ उस चीज़ में। Just just think of yourself कि you are just a learner learner of life आप लाइफ से सिर्फ़ सीखने आए हो। कोई भी परफेक्ट नहीं है। परफेक्ट तो छोड़ो, बहुत सारे ऐसे लोग हैं ना जो सक्सेसफुल हैं। उनको कुछ भी नहीं आता अपने काम का। कई कई को तो सक्सेसफुल होने के बाद भी नहीं आती यू वोंट बिलीव आपको खुद अपने बॉस को देख के लगेगा, यार ये बंदा इससे कहीं ज़्यादा नॉलेज तो मुझे है। फिर ये यहाँ है और मैं यहाँ हूँ, क्यों? क्योंकि उसने ट्राई किया, उसने वहाँ तक पहुँचने के लिए ट्राई किया, वो पहुँच गया। Self talk is very very much important ये एक लॉ ऑफ़ अट्रैक्शन करके जो कॉन्सेप्ट है, शायद आपको पता होगा, उसमें भी ये बहुत मायने रखती है। आप खुद से जिस तरीके की बातें करते हो, आप उसी तरह की चीज़ों को एनवायरनमेंट को, लोगों को अट्रैक्ट करते हो। आप उसी वे में अपने लाइफ को प्रोसीड करते हो।
इसलिए कभी भी नेगेटिव सेल्फ टॉक से बचो, उसी नेगेटिव सेल्फ टॉक को positive self talk में बदलो। अगर आपकी आदत ही है नेगेटिव सोचने की, अगर आप कोई भी काम सामने आते साथ ही, कोई अपॉर्चुनिटी सामने आते साथ ही आपका पहले ना पहले मुंह पे आता है, तो सबसे पहले तो हाँ बोलना सीखो। आपको बहुत सारे लोगों ने बताया होगा कि ना बोलना सीखो, लेकिन आपको कोई नहीं बताएगा कि भाई हाँ बोलना भी सीखना पड़ता है, ठीक है। तो कोई भी चीज़ सामने आए उसको पट्ट से ना करने की बजाय रुको, सांस लो, हंड्रेड तक का काउंट करो, समझो, उसके बाद आप डिसीजन पे पहुंचो कि हाँ कि ना। और एटलीस्ट अगर बहुत ज़्यादा लॉस नहीं है तो गो फॉर इट, हाँ बोलो और सीखो। तो यही था आज का वीडियो गाइज। अब आप खुद से अच्छी अच्छी बातें करो, पॉजिटिव पॉजिटिव बातें करो, पॉजिटिव थिंकिंग रखो और लाइफ में एकदम ग्रो करो। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। मेरा shardulvlogs चैनल भी ज़रूर subscribe करना। Thank you so much, good bye.